विए अपर थो ज़ाँ आप आप पर आप आप अपे अपर आप अपर आप वेलकम टो आप चैनल पहसे आप आप आपको इस बीडियो सेशन मा हम यह स्टड़ी गरना गई आठाच हो मेकानिक्स भने कुकी होता रत्यस को डिफ्रेंट सब ब्रांचेस को बारे माँ सो विधाउट मैंनी मस्ट डिले लेट्स जंप इंटू द वीडियो सबंधा पहला मेकानिक्स जुन छा तो यह उटा प्रांच व फीजिक्स को मेकानिक्स को क्लासिकल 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 मेकानिक्स त्यो ब्रांचे फेजिक्स वो जसको चाहिए, त्योसला हमी यूज गर्छू, त्योस्ट अब्जेक्ट्स मोशन, यानि अब्जेक्ट्स रेस्ट मा हुदा, या मोशन मा हुदा, त्योसको डिफ्रेंट कॉजे सरु को बारे मा हमी, में लिए मोशन संगर रिलेटेर, जुने चाहिए, त्योसको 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 चाहिए, त्यो जला, अबजेक्ट को, स्टडी गरचा अंडर एकलब्रियम स्तट jars स्तिक को एकल उन्याTy बहने さच उन्याप नेट फोर्स जीरो हुनु पड़े अचलेराशन जीरो रहुरू जीरो हुनु पड़े इसनथ नेसासरी कि ऑबजेक्ट रेश्ट मानी पढ़चा अबजेक्ट इकल ब्रिया मा भाको बेला मा हुना सक्सा कि तेसको वेलोसिटी गांस्टेंट होला So it is the study of the object अंडल इकल ब्रिया Statics मा हमी object को इस study गरच इकल ब्रिया मा Normal भासा हम भनने होगने generally rest मानी आमे study गरचु या time factor सांगा हमी ले कुणी खासे मतलब हो जाई ना और को जुण चे ते हो dynamics Dynamics ले आमी ले further दूए अटा सब क्याटेगरी मा डिवाइड गरेचु Kinematics रा Kinetics अब का Kinematics मा हमी के गरचु Study of the object अंडर motion अब कास्तो अपस्ता मा जसमा तेसमा एक्सिलेरेशन चाहे यानि तेसमा अगर एक्सिलेरेशन चाहे हमी तेसलाइ Kinematics मा study गरचु तरा हमी motion को ते study गरचु तरा हमी संगा इसमा cause संगा हमी ले कुणी सरोकार हो देनी आनी इंट्रेस्ट हो देना We don't study about the cause तरा हमी याँ चाहिन टाइम फैक्टर ले डोल प्ले गरचु और को जुन्चे ती हो Kinetics या जस्त लाइड डाइनेमिक्स प्रपर पनी भनी बनी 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 रचु अरे सरी Kinematics रा Kinetics दुमे मिला राइड डाइनेमिक्स बननी गरचु So अब हमी Kinetics को कुड़ा गरदा Kinetics मा यानि डाइनेमिक्स प्रपर मा हमी Object को motion संगे संगे तिसको cause यानि force को बारे मा पनी study गरचु कीन मने force is the cause for change in velocity of the object यानि acceleration So acceleration को कुड़ा बनने भी तिक डाइनेमिक्स मा हमी Acceleration को बारे मा study गरचु Acceleration को बारे मा Is that clear? So याद राकनो होला force is the main cause अनि last मा हमी याज ही कुड़ा के ध्यान मा आकनू परने हुँँच की Mechanics मा हमी दू बाटा Basic concept युज़ा गरचु यानि Space, Length राट टाइम को concept युज़ा गरचु राट दू याटा Derived concept युज़ा गरचु Derived concept कुण-कुण छथा Velocity and Acceleration New concept लाटा हमी ले डिफाइन गरचु That will make the study of mechanics much easier अबख हम्रो टॉपिक छा Physical quantity भने को कियो वा different types of physical quantity तसकुल आई हमी ले युटा सेनो एजांपल ले नू परने हुँच Let's take A A copy Let's take a copy So, we say This copy is a object Now, the object is very quality Just the mind is very quality Rung, height, weight I mean, it's a lot of kg So, in science, math and weight are a little bit Common way, I say math is a little bit So, what do we do this copy? So, copy is a How many length is a length How many breadth is a length How many breadth is a length How many thickness is a length So copy is a object How many come length is a length So, the mind or price So, our mind is a 0 Imagine, after spending our memory The mind is a dividers How much length is a length High width is a length Chapter a length means for many qualities Why must measure the size of mind And then the mind using mass I have to measure much kg The amount for minimum height I have to measure of kg Means you can measure of kilograms this is the height फिट को छके बाख मांचे संग रिज मनी शहां मया 你सा यह पनी मांचे सो हर्लेटेक्स क्वावा फ्री्टी शो जुन क्वांटिटीज को एमाउंट लाई, mathematically specify गरना सकीन चे, तेले आमी physical quantity बने गर्चो. यानि जुन क्वांटिटीज लाई, directly या indirectly, instrument को help ले measure गरना सकीन चे, तेसले आमी physical quantities बने गर्चो. जस्तो, माया, तपाई माया कती गरनू उन्स वारो लाई, तेसले आमी completely numerical values माया express गरना सक देनुम, तेसले आमी तेसले physical quantity मन देनुम, that's non-physical quantity. रिस भूख हरुचा या non-physical quantity हो. तरह, तपाई को height, that can be measured, that's a physical quantity. यो, कोपी को length, breath, that can be measured, so that's a physical quantity. याँ बड़ा हम ले के भूजयो, कि हमडो वरी पड़ी, matter हुने गर्छा, that is object, या wave हुने गर्छा. So, matter र वेव, इने रुचाई, basically, नाचर ले ये दुईटालाई ने चे energy pack गरे र दीने हो. matter ले ने energy ले एक्ठाउं देके और कोठाउं लगने हो, तेसे ले नाचर मा ये matter अवे एक्जिस्ट गर्छा होला, that can be the prediction. So, basically, matter ले energy को ट्रांजेक्शन गर्णू को लागी, ये चलाई नाचर ले फिजिकल क्वांटिटीच अरू देको चा. ते फिजिकल क्वांटिटीच अरू को नामो, mass, charge, temperature, density अरू. योचा इंपोर्टेंट रोल प्ले गर्णे गर्णू इनर्जी ट्रांजेक्शन गर्णू को बेला मा. So, basically, object itself, physical quantity होई ना, object संगा हुन्चे physical quantity. दोसरो, कुड़ा, physical quantity भने को, ते ओबजेक्ट संगा रिलेटेर qualities हरू हो, quantity हो हो, जसले, हामि डारेक्ली औ-डारेक्ली मेजर गरना सचल्चों. डारेक्ली भने ही जुस्तोŁ लें, डारेक्ली मेजर गारना मेलचे, डारेक्ल्डी मेलचे, रेक्ली मेरलचे एरिया, आमि फatura्म्फनाबबाट मेजर गर्खे ऑल, पता लगाही海 भ्र tahu यह एक्स्प्रेस गार चो, that's, that is going to be very critical for the study of science. तयो चाहिं मेन क्राइटरिया ओ फिजिकल क्वांटिटी को, example, force, physical quantity हो, mass, physical quantity हो, acceleration, पनि physical quantity हो, and force is equal to m into a, second law, Newton's को second law, force is equal to m into a, so, force रा mass को पिचमा क्या रिलेसंशिप चाह, that's second law, Newton's को second law of motion, so, law of motion, यह में एक्स्प्रेन गर्योता, क्या बाटा, force बने physical quantity रा, mass बने physical quantity बाटा, तयो सरी ने, Newton's को universal law of gravitation, force is directly proportional to the product of the mass, inversely proportional to the square of distance, so, mass रा distance बने दुटा physical quantities बाटा हमी ले, nature को universal law of gravitation ला क्या गर्योता, explain गर्यो, रा इसको लाई आमी ले, force जो फिजिकल क्वांटिटी बाटा हमी यूज गर्यो, so, nature को लाच राए, express गर्यों को लाई आमी जुन क्वांटिटी जो यूज गर्यो, that's physical quantity, उसलो लाए, आमी के बन्चुता physical quantities, now, physical quantities are of two types, fundamental quantities and derived quantities, fundamental quantities कल लाई गांचो, जस्तु घर, घर बनावने बेला मामी चाहि, rod यूज गर्ने गर्चो, bricks यूज गर्ने गर्चो, cement बालवा अवरु चाहि यूज गर्चो, so, इनने fundamental quantities हो, fundamental object शरूच, जस्त बाटेवटा घर बनेको होंचा, अनि घर बनेको वो derived हो, तो सेवा इता बालवा, cement rod बाटा यूज यूज बनावना शक्छो, तेसला इने mass, length यूज टाइम जस्तु, fundamental quantities बाटा यूज धेरे large number of derived quantities बनावना शक्छो, सो जून quantities ले, अन्य quantities लाई, बनावनु में help गरचा, तेसला हामी चाई fundamental quantity बन्चो, सो basically fundamental quantities को अंतर बाटा यूज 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 होंचा, mass, जसको unit होंचा हामनो, SI unit को कुड़ा गड़ना गड़ेचा हामी, kg, length, time, जसको SI unit, second, temperature, जसको SI unit, Kelvin, current, SI unit, ampere, luminous intensity, SI unit, candela, यहाट आजी चाई, that is amount of substance, जसको unit हामी चैमेस्टी में यूज गरचा, मोल, सो basically हामी साथ वाटा fundamental quantity चाई, अनि supplementary quantity को कुड़ा गड़ने होबने, यहामी साथ वाटा आजमा, अजी आमी ले थपया आजो, plane angle जसको unit हुँँचा, radian, solid angle जसको unit हुँँचा, esteradian, तेसारी ने आभा हमी derived quantities को कुड़ा गरणने होबने, यहाट fundamental quantities बाहाइक जनते पनी quantity चाई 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 डिराइब quantity हो, आभा हमी हेर चो, fundamental unit बने को क्यो और derived unit बने को क्यो, जुन basic उने गर चाई, तेसला हमी fundamental unit बने गर चो, जुन units और उमाँ depend गर चाई, जसला हमी और उमाँ derive गरना सक्षो, obtain गरना सक्षो, तेसला हमी derived unit बने गर चो, जुन fundamental unit को हमी ले कुड़ा गरती एक चिन पहला, kg, meter, second, ampere, kelvin, mol, यो सबाई चाई fundamental unit हर हो, derived unit को कुड़ा गरता? meter per second, meter per square second, तेसरीन, Newton, Joule, Watt, यो सबाई चाई derived unit हर हो, Now next is, scalar and vector quantity, जुन quantity चाई, मात्रे magnitude हुने गर चा, रा, जुन quantities ले, Algebraic law of addition लाए फालो गरने गर चा, तेसला हमी scalar quantity भनने गर चो, जुन quantity सेंगा magnitude रा, दारेक्शन दुबाई हुन चा, जसले geometric addition लाए फालो गर चा, तेसला हमी vector quantity बनने गर चो, So basically, scalar quantity हुनु को लागी magnitude हुने पर चा, direction भाई या न भाई पर चाल चा, तर तेले algebraic law लाए फालो गरने पर ने हुन चा, रा, बिसीकाली, नियाचर माँ, scalar quantity लाए वेक्टर quantity हामी ले पता लागोने काम गरने गर चो, हामी ले आपहे ले कुनी कुरा लाए scalar या vector quantity बनने क्रेडिट देनो, जस्तो, mass ले algebraic law लाव फालो गरेके कारणले, आमी उसले चे, scalar quantity को क्याटेगोरी मा राकेको, रा, क्या फोर्स ले, vector geometric addition फालो गरेको कारणले, उसले आमी ले चे, vector quantity मा राकेको, यसार यामी ले आपनो एक छाले कुनी कुडालाई, स्राटिक मा, जब त्यसले हमी डीफाइन गर्चो, यसके ले या बेक्टर मा राकने मिल देना, जिसको नेचर अनुसार हमीले, त्यसको classification गरनू पढने हुन छा, नाउ, नाउ, दा क्वेस्चन इस कि, magnitude हमी कलाई बहन छो, व्यागी प्शुक छो खाते हुना ऑबजेक्ट, नाउ, ऑबजेक्ट तेंगा धेव फिजिकल ग्वांटिटिज उनेगाशा, जो नाउ, व्याटिज भुजू, जा क्वाश्टिू, क्वाश्च छो अनुसा भाई भीक्ट्र रे माया च्वाश्च, कि चिनी को मास कती चा, चिनी संग देरे क्वालिटी जरू चान था, जो तो मिठोपन था, मिठोपन, तो बन यहोटा क्वालिटी हो, ते चिनी को एरिया होला, तो बन यहोटा क्वालिटी हो, चिनी को बन यहोटा क्वालिटी हो, चिनी को बन यहोटा क्वालिटी हो, चिनी को तो धर्रेक्वुडि लॉर मने यौठया क्वालिटीस यौत्य ग्वालिटी लॉर्गी ग्वालिटीस,aż ayr तव relativ is गालिटीस आरा है,क्त. तो ग्वालिटी यौधि यौधि मिनिलिमें प्वराइश्वाईभर मे थी वांकिक थि दोवारइश्व nuo लुद्योवाईख्य गालि जस्तु, mass आयो 6 kg, so 6 is numerical value, kg is unit, so 6 kg together ले आमी magnitude बन्चु, so magnitude ले आमी क्यों ले रेप्रेजन करचु? बेसिकल यो प्रोड़ाक्ट हो, number multiplied by unit, number multiplied by unit is known as magnitude, याद राखनो होला, magnitude संगा जाहिले पनी योटा unit associated हुन्च, और magnitude आमी कुणही पनी measurement को लागी से रिफाइब घरेजो, अनो प्रींचिपल प्रींचिपल आप कुणही पनी Kurこの आखना हमी मेजर, करेज सकैं पस्तु, ज स्तो हमी लेंथ लाए मेजर गर यो योटा, लुबड़ाको, क्लोध को लेंथ लेंथ से योट्या है 6 Mr. आपा उसलाए हमेले cm मां खणबाट गरने हो वाले 600 cm हुना जानचा So 6 meter is equal to 600 cm हमेले length लाए measure गारे पाची कते length, length physical quantity हो आणी cloth भने का object हो, matter तो matter संगा छा physical quantity, matter संगा length length physical quantity हो, आपा त्यों कती छा त्यों को answer ता हमेले 6 meter सा, 6 meter ता magnitude भे आले, 6 number भे आले, meter unit भे आले So multiplication is magnitude अब हमें संगा यहाँ idea आयो कि 6 multiplied by meter ला हमेले convert गरें cm मां तो 600 into 1 cm हो So यहाँ हमेले कि है रियो 6 convert बाट, 600 मा, meter convert बाट बाट, cm मां हो So number भाड़ हो, number ता भाड़ हो, तक यह त्यों लुगा को actual length भाड़े को सा त्यों लुगा आप मेजर गर्णू मांदा पहला, जती त्यों मेजर गरे पन तेती कही सा So measurement करे पाची, कुने पनी object को, physical quantity, amount, याने magnitude, amount मने भाने पाची magnitude So 6 meter is equal to, is equal to, तेसले आमी लेकी रहाचो, 600 cm A, मुना सक्षा numerical value भाड़ा, तर जती फैक्टर ले numerical value भाड़ा, या 100 times ले बाड़े को, 6 into 100 is 600 तेती कही फैक्टर ले unit ले reduce हुनू पर चा To keep the product constant, 6 ठूलो चा, 6 स्यानो चा, र 1 meter ठूलो चा ते आरको तरफ 600 ठूलो चा, तर 1 cm स्यानो चा So 6 बंदा 600, 100 times ले ठूलो चा, तेसले एक मीटर बंदा 1 cm 100 times ले स्यानो चा To finally, हामी ले कुने कुरा ले 100 ले multiply गारे हो, so 600 मा convert भा, 100 ले divide गारे, तो 1 meter convert भा 1 cm ले तो प्रोड़ाक्ट जाती को, यो प्रोड़ाक्ट जाएली नी constant रहांचा एसे ले भानेंचा, principle of measurement, principle of measurement ले क्या बहांचा, जब आपने हामी योटा measure value, magnitude ले योटा measured system बाता, और को system है, SI बाता, CGS माई या, FPS को ने system हामी चेंज गर्चो बहांचा, तेसको magnitude जाएली नी के रहांचा, constant रहांचा या, that's principle of measurement, so the next concept is unit, अवी unit भाने को क्यो हो, यसला हमी सेने दे पर दे आखो, तो मैक्सिमाम ले इसमा confusion मुने गर्चा, किनुमे डेफनेशन मात्रे मेमोराइज करर रहा हुआ है ना, so यह कुराले बुझरोक लाए, हमी योटा एक्जामपल ले, हमी संग एक साइड माँ और ठाव बाटा, चीनी ले आओ, अरे शाटन एमाउंट माली हो, जो तो हात मे आमील एती लियो है, तो त्यों साइड माराखते हो, अब त्यों हमीले यो एमाउंट त्या फिक्स गरी सकेको, यो साइड माँ आमी संगा चीनी चा, यानि सुगर चा, दूबभे साइड माँ एक साइड मां आमनों जर्नल एमाउंट चा, और को साइड मां आमनों फिक्स्ट एमाउंट चा, अब हमीले के गरियो, तो फिक्स्ट एमाउंट संगा त्यासलाइक कंपेर करना सुरू करें, हमीले के पायो कि यो फिक्स्ट एमाउंट को, यो वन ताइम्स या तू ताइम् मिले यहां जुन अमाउंट फिक्स गहरेगो, that's around 2 kg, that's around 2 kg, तो हमिले यहां के मेजर गहरेगो, that's 10 kg, so 2 x 5 is 10 kg, तो यह जनरल अमाउंट चा, यह फिक्स अमाउंट को 5 times चा, so यह 2 kg हामनों यूनित हो, याद राखने, यूनित भने को, अब्जेक्ट मैटर होई ना है, मैटर लिनूबा, अन्नोन फिजिकल क्वांटिटी को कंपेर्जान गन्न को लाइग, तो फिक्स amount of physical quantity ला अमिके वन्चों तो, unit भन्चों, याद राखनो ला, unit भने को अमाउंट ला अमिगो अमाउंट ला अमाउंट ला, amount of physical quantity, that's amount, that's also fixed amount, ओके, the physical quantity is itself not a unit and the object itself is not a unit, amount of physical quantity is unit, जसले फर्स्ट एम तियो उनित ट चैंच ऑन्य टो फिक्सट अमांट उनित म्याफ तुछ sicher चिति मावेंगें सकते हो. चिती बला आपनो convenience अनुसार हाई न, हमीले mass को unit साए, 1 कजी ला हमीले fixed amount को रूप मा लेको. So, that's basically concept of unit. So, हमी कुरे तो हमा 6 meter वा जो बने, that's 6 into 1 meter. 1 meter is unit. So, 1 meter को काथी ताम सथ? 6 times. So, 6 meter is general amount, 1 meter is fixed amount. 6 meter is general amount, 1 meter is fixed amount. 1 meter is unit and 6 meter is magnitude, general magnitude. So, that's a simple magnitude part. So, magnitude, certain numerical multiplied unit number. That's the concept of magnitude. So, fundamental unit को ला हमीले, अनुसार आपनो हमीले, लो मा बहिए also angesें सो, जा हमे को बेस्ट अच्यं इसक्सितक का लिए, टाप आम का आम हमी τι.